अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जो इसने कल वीडियो डाली थी फ़ोटो शूट, इसका थंबनेल कुछ और था, टाइटल थंबनेल कुछ और था और वीडियो के अंदर कुछ और। जो जिस तरह से इसने फ़ोटो शूट वगैरह जो भी लिखा था तो वैसा कुछ भी नहीं था। ये पर्सनल शूट करवा रही थी और टाइम नहीं देती कह के अपने आप को बहुत ज़्यादा मतलब ये दिखा रही थी कि मैं किसी को टाइम नहीं देती। तो सच्चाई क्या थी वो तो सभी को पता है। पैसा दे के ये सब करवाना और फिर कुछ था नहीं ना, मेन कुछ कंटेंट नहीं था बनाने के लिए। और अम्मी अब्बू भी नहीं दिखे वीडियो में, पता नहीं अम्मी अब्बू को कहाँ पे इसने बंद करके छुपा के रखा था या कहीं भेज दिया था, वो भी नहीं पता। और झूठ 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 कह रही थी तैयार होने के बाद में कि मैंने अम्मी को बताया मेरा लुक, अम्मी तो खुश हो गई, बहुत ज़्यादा खुश हो गई अम्मी। लेकिन मेरे से ना वो क्लिप डिलीट हो गई, क्योंकि इसको छुपाना था ना कि अम्मी घर में नहीं है, अम्मी कहीं गई हुई है। तो जिस टाइम पे इसका शूट चल रहा था ना, इसने झूठ बोला था कि अम्मी को मैंने दिखाया, अम्मी बहुत खुश हुई। और आप लोगों को अगर याद होगा तो इतने शूट होने के बाद में ये कहा आयत ऊपर बहुत रो रही है। अगर कि अम्मी ऊपर होती तो आयत इतना रो रही थी तो अम्मी ने नहीं संभाला, जबकि अम्मी थी नहीं ऊपर, कोई भी नहीं था, इसीलिए आयत इतना रो रही थी। और इसने अपने हाथ से मतलब अपने मुंह से ही आ, सच्चाई उगल भी दी। तो अम्मी को कहाँ गायब किया, आ, अम्मी कहाँ गई, कुछ बताया नहीं तुमने पिटारा। इसका झूठ कैसे पकड़ा गया, आप लोग खुद सोचे कि आप लोगों ने इनके जो थर्ड अब्बू है उनको देखा होगा ना, वो किस तरह से बच्चों के साथ में मतलब बच्चा बन के खेलते हैं, कितना ज़्यादा बच्चों को संभाल रहे हैं, एंटरटेन कर रहे हैं बच्चों को। तो जाहिर सी बात है कि अगर अम्मी अब्बू घर में होते तो आयत क्यों रोती, है ना। आयत नहीं रोती ना। इसने तो ये कहा ना कि आयत बहुत रो रही है ऊपर, तो आयत क्यों रो रही थी। तो यहाँ पे इसका झूठ पकड़ा गया कि अम्मी घर में है, अम्मी को इसने गायब कर दिया। लेकिन जितना टाइम इसका ये मेकअप वगैरह और नीचे शूट चला है उतने टाइम तो अम्मी अब्बू नहीं थे। हाँ, हो सकता है कि बीच में फिर आ गए होंगे या बाद में आ गए होंगे और फिर इतने दिखा दी ताकि लोगों को ये जता सके कि अम्मी अब्बू को मैं संभाल रही हूँ, मैं बहुत अच्छी बच्ची हूँ, मैं बहुत अच्छी औलाद हूँ, जो एक मिनट का वीडियो का अम्मी की बात नहीं रखी थी, आज ये अम्मी अब्बू को दिखा दिखा के ये जताना चाहती है कि मैं अम्मी अब्बू को संभालती हूँ। तो खैर वो टाइम पे तो अम्मी अब्बू थे नहीं, हाँ बाद में आए होंगे तो पता नहीं। और दूसरी बात कि इसने जो शूट का नाटक किया है ना कि मैं टाइम नहीं देती है वो, तो इसने खुद पैसे दे के ये सब करवाया है ताकि एक वीडियो बन जाए कंटेंट के तौर पे, ठीक है। तो ये था इसका ड्रामा।
फ़ोटोशूट का ड्रामा ये था। बाकी फ़ोटोशूट के पीछे फिर किसके लिए कहाँ तैयार होके गई थी, बहुत जल्द पता चल जाएगा, उसके लिए टेंशन ना ले, बहुत जल्द। को याद होगा ना कि सऊदी में भी ऐसा ही कुछ अनारकली बन के इसने कोई शूट करवाई थी और उसके बाद में पता चला था कि वो तो रेडी होना तो किसी और के लिए ही था, फ़ोटो शूट तो सिर्फ और सिर्फ बहाना था। हाँ, असल में तो किसी और को हम्म, मतलब अनारकली बन के दिखाना था, ठीक है। तो वो ड्रामा भी सामने आ गया था और ये जो इसने ड्रामा की है ना, ये भी बहुत जल्दी सामने आ जाएगा, किसके लिए की है, क्या की और किसके साथ में फ़ोटो वीडियो लीक होगी ना, तब पता चल जाएगा। बाकी ये तो बात कंफर्म है कि इसने किसी और के लिए की है, बाकी पता चलेगा कौन है वो। तो और दूसरी बात इसने ये भी कहा कि मैं भी पहले मेकअप करती थी, मेरे पास में कैमरा नहीं हुआ करता था, इनके पास में सारा कुछ है, मैं फिर से यही चीज़ के ऊपर आऊँगी, मैं फिर से मेकअप के ऊपर आऊँगी। तो ये बात तो इसने पचास बार बोल चुकी है, मैं ये चीज़ करूँगी, शुरू करूँगी, लेकिन ये नहीं करेंगी क्योंकि ये एक नंबर की कामचोर है, इससे मेहनत वाले काम होते नहीं। और दूसरी बात के इसके पास कैमरा नहीं हुआ करता था, फ़ोन से शूट करती थी। तो भाई तेरे पास में सारा कुछ पहले भी वैसा ही था, आज भी वैसा ही है। पहले भी तेरे पास बहुत पैसे थे, आज भी बहुत पैसे हैं। अभी तो चलो तेरे चैनल से आ रहे हैं, पहले तो तेरे जो पचास एक साथ आशिक रखती थी, हर एक को लूटती थी, उनकी वजह से तू ऐशो आराम की ज़िंदगी जी रही थी। तो ये रोना रोना तो बंद कर दे, सिंपैथी बहुत ले ली तूने पहले वाली बातें कर कर के, तो सिंपैथी लेना बंद कर, बहुत बड़ी झूठी है तू। अच्छा, ये वाली पिक्चर आप लोग गौर से देखना और आगे मैं छोटी सी वॉइस जो लगाऊंगी उसको गौर से सुनना कि ये अपनी मर्जी के मुताबिक कुछ भी करती है। बाकी जो मैं क्लिप लगाऊंगी ना उसको गौर से सुनना कि इसने ना फुल फुल कोशिश की थी सबा इब्राहिम बनने की, है ना, लेकिन कहते हैं ना कि गटर के कीड़े को ना उठा के कितनी भी साफ जगह पे रखेंगे ना, वो रेंग रेंग के जाता गटर में ही है। तो जिस तरह का इसने कपड़ा पहनी है, लोगों को बड़ा ही मतलब ये लगा कि थोड़े दिन पहले ऐसी बात कर रही थी, अब ऐसा गंदा गंदा तो नहीं कहूँगी, बहुत जने पहनते हैं, लेकिन जब इंसान बातें करता है उसके बाद में ऐसे कपड़े पहन के हरकतें करता है तो लोग बातें करते हैं। तो लोगों को ये लगा कि बाप रे इतना ज़्यादा डीप गला पीछे का पहनी थी और आस्तीन पूरी मतलब न्यूट थी, मतलब पूरा मतलब बाजू इसका दिख रहा था। ये बात को लेके बहुत सारे कमेंट आए। तो मैं उनको एक बात कहना चाहूँगी कि आप लोगों ने इसकी पिक्चरें नहीं देखी, ये पिक्चर देखिए, पिक्चर आप लोगों ने देख ली, इससे ज़्यादा गंदी तो नहीं पहनी थी ना। तो लोग जो बार बार मतलब मुझे कमेंट आ रहे थे कि पहले ऐसे बयानबाजी की इसने और फिर बाद में ऐसे डीप गले वाला ड्रेस पहन के इसने छिछोरापना करके दिखाई। तो मैं चाहूँगी कि ये वाली पिक्चर आप लोग गौर से देखो और ये कोई फेक नहीं है जो इसके सपोर्टर ये पिक्चर आने के बाद में कह रहे थे ना फेक है फेक है, तो कोई फेक पिक्चर नहीं है। और ये पिक्चर देखने के बाद में तो आप लोग को वो वाला ड्रेस अच्छा लगा होगा जिसके अंदर इसने शूट किया है। तो ये ऐसी गंदी गंदी पिक्चर है और भी इसकी पिक्चर है जो आप लोगों ने देख चुकी है और नहीं देखी है तो मुझे बताना, तो मैं आ, आगे की कोई भी वीडियो में लगा के आप लोगों को दिखाऊंगी। तो जब ये ऐसी पिक्चरें निकलवा सकती है, ऐसी गंदी गंदी कपड़ों में पिक्चरें बनवा सकती है, तो ये ड्रेस कौन सी बड़ी बात है। बाकी हाँ, आप लोगों का कहना भी सही है और मतलब कि इंसान जब इतनी बड़ी बड़ी बातें करता है उसके बाद में ऐसे कपड़े पहनता है तो जाहिर सी बात है कोई भी बातें करेगा। अच्छा, इसने क्या कहा था, कौन सी बड़ी बड़ी बातें की थी, तो वो आप क्लिप सुनिए फिर हम बात करते हैं।
अभी आप सोच रहे होंगे कि मैं कब से दुपट्टे में आज क्यों व्लॉग बना रही हूँ। तो मैंने मुझे अच्छा लग रहा था, मैंने पहना वाइट दुपट्टा पहन पहनते हुए मुझे अच्छा लग रहा था, तो मैंने सोचा कि आज दुपट्टे को भी अभी आहिस्ता आहिस्ता कंटिन्यू करूँगी पहनने का, क्योंकि मैं अल्लाह पाक से इस चीज़ के लिए दुआई कर सकती हूँ, हिदायत मांग सकती हूँ कि अल्लाह पाक मुझे इस चीज़ की हिदायत दे कि मैं आहिस्ता आहिस्ता दुपट्टे को पहनने का आदी बनाऊँ, क्योंकि अल्लाह।
तो सुना आप लोगों ने आ, ये कितने दिन तक के सोची कि मैं सबा इब्राहिम की तरह कॉपी करूं, दुपट्टा सर पे लेके घूमूं और एक्टिंग करूं। सबा इब्राहिम ने तो दिल से वो चीज़ को अपनाया था और वो आज तक के कितने साल हो गए, आज तक के वो चीज़ के ऊपर वो अटल है, कायम है, क्योंकि उसके दिल में अल्लाह आया है। उसने इस चीज़ को महसूस किया है और उसने ठान लिया है कि मैं ये चीज़ को कंटिन्यू रखूँगी अपनी ज़िंदगी में। और इसने है ना एक कंटेंट ड्रामा क्रिएट किया, इसने है ना एक्टिंग करने की कोशिश की कि मैं दुपट्टा सर पे रखूँगी। तो एक्टिंग के लिए ऊपर वाला कभी भी साथ नहीं देता ना। अगर तुम एक्टिंग कर रहे हो तो चलो दुनिया को तो नहीं पता चलेगा, लेकिन ऊपर वाला तो नियतें जानता है ना। और ये तो बड़ी बड़ी बातें ये खुद भी करती है कि ऊपर वाला नियतें जानता है, तो ऊपर वाले को तेरी नियत पता है तो तुझे हिदायत भी नहीं दे रहा ऊपर वाला। सो सैड। जब इंसान कोई भी चीज़ को दिल से अपनाता है ना तो ऊपर वाला भी हिदायत देता है, ऊपर वाला भी साथ देता है कि हाँ मेरे बंदे ने दिल से तौबा की है, दिल से इस चीज़ को, अच्छी चीज़ को अपना रहा है, तो ऊपर वाला भी ना उसके दिल में आता है और उसके दिल में डर भी आता है और वो चीज़ को ऊपर वाला आसान भी कर देता है, जैसे कि दुपट्टा लेने को। ठीक है, बाकी इसने सोचा कि मैं कॉपी करूँगी तो जाहिर सी बात है ना फिर तो इससे नहीं होगा। आप लोगों ने देखा होगा ना कि किस तरह से इसने मतलब वो चीज़ को एकदम से छोड़ दिया।
और ऐसे गंदे कपड़े पहन ली। और दूसरी बात के नमाज को लेके भी लोगों ने कितने ड्रामे किए कि हमने चैलेंज लिया है, ये तीनों तीन बंदरों ने चैलेंज लिया था ना, कहाँ गया इनका चैलेंज? बस आठ दिन में एक बार आके बताती है कि वो चैलेंज मैंने कंटिन्यू रखा है। उठती है बारह बजे सो के, ठीक है, झूठ बोल देती है मैं नमाज पढ़ के सो गई थी। अरे खुदा का खौफ कर, बेशर्मी की भी हद होती है Sitara yasin, छोड़ दे बेशर्मी।
आज चाचू जो है ना हमारे घर का सामान लेकर आए, सारा सामान घर का पानी, ये पानी भी भर के लेके आए।
हाँ, सारा सामान लेके आए, गाड़ी भर के लाए, पानी भी लाए।
मिल।
जाहिर सी बात है, जैसे ही फारूक गया चाचू को जॉब पे लगा के ही गया होगा ना। हाँ, गोचू गया फारूक को जॉब पे लगा के गया, फारूक गया अब्बू को जॉब पे लगा के गया। वहाँ पे इज्जत मिल रही थी, बैठे बैठे खाने के लिए मिल रहा था, तो इनको लग रहा था कि हमारी इज्जत नहीं करते, अच्छी औलाद नहीं है। अब पता चल गया होगा तुम्हारे चाचू थर्ड अब्बू को कि औलादें कैसी होती है और किसकी कदर नहीं की। अभी तो कम पता चला होगा ना, अभी जरा तुम उनकी हड्डियां तोड़ो, ये पानी के बड़े बड़े बाटले उठा उठवाओ और सब्जियां मंगवाओ, अम्मी हंडी हिलाएंगी, तब इनको पता चलेगा कि लायक औलाद कौन थी और नालायक औलाद कौन है। बाकी मैं मुस्तफ़ा को मतलब छोटा छिछोरा बच्चा समझ रही थी, लेकिन ये तो बहुत बड़ा छिछोरा निकला। अच्छा ये देखो ना कि सितारा के साथ साथ अम्मी भी अब्बू भी सभी मतलब मास्टरमाइंड बन रहे हैं। सितारा बनवा रही है या उन लोग इसको बनवाते हैं मास्टरमाइंड, वो नहीं समझ में आती कि इनसे जब छिछोरे पने करके मुस्तफ़ा ने उम्र पूछा तो इनको अपनी उम्र नहीं पता थी, लेकिन इनको ये याद है कि लोग सऊदी कब गए थे, सितारा कितने साल की थी, अब्बू सऊदी कब गए थे, अम्मी कब गई थी, उम्रा के लिए कब गई थी, रहने के लिए कब गई थी, सारा कुछ याद था। लेकिन उम्र पूछे तो बोले याद नहीं है। मतलब उम्र छुपा के क्या करेंगे, चलो दुनिया वालों से तो छुपा लेंगे, लेकिन ऊपर वाले से कैसे छुपाएंगे, जब आएंगी तो जाना तो पड़ेगा ही। ऊपर वाले को बता रहे कि तुम लोग छोटे छोटे किकले हैं, हैं? वाह भाई वाह, एक से बढ़ के एक कैरेक्टर है इनके घर में। क्योंकि बाद में ना पिटारा ने बहुत अच्छी एक्टिंग की, ये कह के कि मतलब अम्मी को बहुत अच्छा लगा, बाहर से कोई आया था, मैंने बात की, मैं बिजी रही, मैंने शूट किया और मैं चिड़चिड़ी रहती हूँ, अकेली रहती हूँ, बात नहीं करती हूँ, अम्मी आई है, मैं इंतज़ार कर रही थी अम्मी का, तो अम्मी के साथ में मैंने बहुत पक पक की, फिर मैं चुप चुप रहती हूँ। तो भाई इतने दिन से तो तू अम्मी के साथ में बातें करने के लिए मरे जा रही थी, हो गई तेरी सब चुगली, हो गया तेरा सब कुछ जितना भी तुझे भड़काना था और अम्मी को आ, मतलब ट्रेन करना था कि कैसे एक्टिंग करना है, कैसे झूठ बोलना है, सारा कुछ हो गया। अब तू वापस से चुप हो गई, अब तुझे मेकअप आर्टिस्ट की ज़रूरत है कि वो आएंगी तो तुझसे बातें करेंगी। और मेरा मन नहीं करता किसी के इधर जाने का, कोई आए मेरे घर पे ये वो, तो ये सब तू किस लिए कह रही थी और क्या जता रही थी ना, वो सारा समझता है। और तू ये तो बोलना ही मत कि तू बोर होती है और तेरे पास में बोलने के लिए बात करने के लिए कोई नहीं होता। तो प्लानिंग प्लॉटिंग पूरा दिन चालू रहती है तुझे तो, बल्कि चौबीस घंटे भी कम पड़ते हैं। प्लानिंग प्लॉटिंग भी करना, फिर कस्टमर अटेंड करना, ये करना वो करना, उसके बाद में फिर ये सब बातें तेरे मुँह से बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती। तो बस कर दे, झूठ बोलना बंद कर, ठीक है। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।